सब्सक्राइब कीजिए नदाशनहरदिक चनल को प्रेस कीजिए इस पहल आइकन को उससे आपको सबसे पहले मेरी न्यूज मिलती रहे दोस्तो मैं आज आज आपसे बात करने वाला हूँ विन टर्बैन की पावर आउटपूट और वर्सिस यहाँ पे उसके करेक्टरिस्टिक को लेके आया हूँ तो चलिए दोस्तो इस वीडियो को पूरा आज एंजोई करते हैं और देखते हैं इसमें क्या है तो विन में से जब भी कोई भी पावर आउटपूट रहता है वो पावर आउटपूट यहाँ पे प्रोपोजनल टू वी क्यूब की रेट में चेंजिस होता है यानि कि मैं बात करूँ यहाँ पे तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ यहाँ पे पावर वर्सिस में यहाँ पे विन स्पीड की करेक्टरिस्टिक दोर लेता हूँ तो यहां पर वींड स्फीड मेकेनिकल चैंज हाएगा, जैसे कि मैं बात करूँ इहां तो आपको सबसे पेहले दिखा हुआ तो यहां पर दीखा दिखा दी है में इर्चैंग में देघ्रती स्पीड के बार में मैं आपको आगे दिखाता हूँ जैसे कि नॉर्मली यहां पे तीन मीटर पर सेकंड की स्पीड से अभी में बात करते हैं यहां पे यह जो पहले यह विंड पावर आया है यह है मानलों कि विंड स्पीड में 10% का चेंजिस हुआ तो पावर आउट्पूट यह खा गई रेटेट स्पीड है उस रेटेट स्पीड से बात करू आगे तो यहां पे कटिन स्पीड और टर्बाइन आउट्पूट है कटिन स्पीड किसे कहा जाता है यानि कि विंड टर्बाइन की यहां पे तीन मीटर पर सेकंड से विंड की स्पीड रहेगी तो उसको क क्टीन स्पीड कहा जाता है और क्युक् Det gustik क Means whnt टरबन धी और इस आउप इनर्ज्य आउऊपउट से नेका स्टार्ट करता हे से तुन मीटरा पर सेकंड की स्पीड से ही 29 região चाहँ चलेगी यहांपे 30 मीटर सेकंड से ए proseौलेगी यहां पर ट सेदری में हम यहां पर rated power यहां पे start होने वाला है तो मैंने यहां पर rated power भी आपको दिखा दी आ कि rated power आउर्पूर्ट यहां से start होगा तो उसको हम कहते है rated power output उसके बाद मैं बात करता हूँ यहां से तो 11 meter per second से लेके 25 meter per second की speed से यहां पर जब भी wind speed चलेगी तब उसको यहाँ पे जो cut out speed रहती है यानि कि जब भी ज़दा 25 meter per second से ज़दा की wind speed चलेगी तो यहाँ पे cut out हो जाएगा generator यानि कि आगे power produce करना बंद कर देगा generator क्योंकि वो सबसे ज़दा speed हो गई यह wind की तो यहाँ पे हो गया वो cut out speed उसके बाद मैं बात करता हूँ यहाँ पे तो curve C किसे कहा जाता है तो पहले बात कर लेता हूँ cutting speed और rated speed यह दोनों के बीच में जो यह दिखा रहा है हमें curve उसको हम यहाँ पे increase रहेगा और उसके बाद यहाँ पे C है जो कर यह rotor rpm हो गया यानि कि जब cutting speed से rated speed रहेगी तब तब rpm यहाँ पे increase होगा generator का उसके बाद rated speed से लेके cutout speed तक rpm rotor का वो constant रहने वाला है तो यह पुरा का पुरा यहाँ पे वीडियो था अगर आपको इस वीडियो में कुछ समझ में नहीं आ रहा है तो आप मुझे comment कर सकते हो झाल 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 झाल